Hello beauties, welcome to my channel. और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी hydrating chia seed face mask recipe for clean, clear and glowing skin.
आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको मेरे सारे वीडियो अपडेट्स टाइम पे मिल सकें। Let's continue.
सो दो छोटे चम्मच chia seed के लेंगे एक बोल में और उसमें ऐड करेंगे three tablespoons lukewarm coconut milk. Chia seeds को स्किन केयर रूटीन में ऐड करने का जो रीज़न है वो ये कि chia seeds में होते हैं पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट्स, साथ ही में ये होती है एंटी इन्फ्लेमेटरी। इसके अलावा इसमें पाए जाते हैं ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स और ये सभी मिलके हमारी स्किन के ऊपर एंटी एजिंग का काम करते हैं। साथ ही में स्किन के जो दाग धब्बे हैं उनको कम करने का काम करते हैं और स्किन को रेडिएंट और हेल्दी बनाते हैं। इसके अलावा मैंने इसमें ऐड किया है कोकोनट मिल्क। कोकोनट मिल्क में काफ़ी मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो कि हमारी स्किन की इलास्टिसिटी और फ्लेक्सिबिलिटी को इम्प्रूव करता है। इसके अलावा इसमें होता है कॉपर, जिसकी वजह से ये हमारे स्किन के ऊपर एंटी एजिंग का काम करता है और एज स्पॉट्स को कंट्रोल करने का काम करता है। और बाकी क्योंकि मेरी जो स्किन है वो है नॉर्मल टू ड्राई और मैं नहीं चाहती ये पैक यूज़ करने के बाद मेरी स्किन एकदम ड्राई हो जाए, इस वजह से उसे बैलेंस ऑफ करने के लिए भी मैं इसमें कोकोनट मिल्क का इस्तेमाल करती हूँ। इसके अलावा मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा एक छोटा चम्मच गुलाब जल का। सो रोज़ वाटर हमारी स्किन के पीएच लेवल को मेंटेन करता है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिसकी वजह से इरिटेटेड स्किन की इरिटेशन को कंट्रोल करता है, साथ ही में स्किन हीलिंग का काम करता है। सो, इस तरीके से इसे बना के 20 टू 30 मिनट्स के लिए chia seeds को सोक करेंगे और 30 मिनट्स के बाद ये है मेरा फेस मास्क। सो, ये मेरा फेस मास्क काफ़ी स्लाइमी होने वाला है और जैसे कि आप देख सकते हैं जो chia seeds हैं वो अच्छे से फूल चुकी हैं। सो वेल मास्क को यूज़ करने से पहले उनको बालों को टाई कर लें या फिर हेयर बैंड लगा लें। सो वेल इसे लेंगे और स्किन के ऊपर अप्लाई करेंगे धीरे धीरे से। और क्योंकि ये जो मास्क है ये थोड़ा सा स्लाइमी है जिसकी वजह से ये स्किन के ऊपर उस तरीके से ग्लाइड नहीं होगा जैसे दूसरे मास्क होते हैं, इस वजह से इसे स्किन के ऊपर टैप टैप करके रखना पड़ेगा और धीरे धीरे से उसे हल्का सा पुल करेंगे अपने हल्के हाथों से उसे फैलाने के लिए, जिस तरीके से हम स्लाइम को यूज़ करते हैं एग्जैक्टली वैसे ही। तो इस तरीके से अपने फेस मास्क को लगाएं और पंद्रह मिनट से बीस मिनट वेट करें।
सो ट्वेंटी मिनट्स के बाद ये जो मेरा chia seed mask है ये उस तरीके से ड्राई नहीं होता है जिस तरीके से क्ले मास्क ड्राई होता है, क्योंकि ये स्लाइमी है तो इसे उतारना बहुत ही आसान है, जस्ट लाइक दिस। सो मेरा ये chia seed mask मैंने अपनी स्किन के लिए आ, बनाया है for normal to dry skin type के लिए, लेकिन अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप अपनी chia seed mask के जो इंग्रेडिएंट्स हैं उनको अपने हिसाब से एडजस्ट करें। बाकी पूरे chia seed mask को उतारने के बाद ये थोड़ा सा जो मेरे स्किन के ऊपर रह गया है सीड्स, इससे मैं अपने फेस को थोड़ा थोड़ा मसाज कर लूँगी। सो हल्के हल्के हाथों से मसाज कर लूँगी और फिर उसके बाद आ, इसे वॉश करेंगे और फिर फेस को टॉवल ड्राई कर लेंगे। सो, अब अगर रिज़ल्ट कंपेयर करेंगे तो मेरा जो फोरहेड की जो स्किन है और बाकी की जो फेस की स्किन है उसमें काफ़ी डिफरेंस शायद आप देख सकते हैं कैमरा पे आ, कि जो मेरा फोरहेड है उससे ज़्यादा ब्राइट और रेडिएंट बाकी की स्किन मेरे फेस की लग रही है इस टाइम पे। कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर दें और अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो।
चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक कर दें। Thank you for watching, have a great day, bye bye.